ये ईशा और एलिस अविनाश के पास ये जाके बैठी हैं, ये कोई भी बैठ नहीं रहा, ये दो पापा की परियाँ बैठी हैं। करण भी बहुत शाना बन रहा है, दो दो शादी टूट गई तो यही इसके अंदर कमी होगी, ये भी हो सकता है। चिल्ला ज़्यादा चाहत रही थी लेकिन चोट लगी चुम को, तो वो मेरा आपस से बाहर वाला गुस्सा था। सामने है, किसी के बाप में दम नहीं है कि आपको गैस चलाने से रोकते।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश शर्मा और आपने देखना शुरू कर दिया है TellyChakkar और हमारे साथ हैं Hema Sharma जी। स्वागत है आपका हमारे चैनल पर।
क्या बात है, आज TellyChakkar पे दो दो शर्मा है तो बात आज खतरनाक होने वाली है,
बहुत डेंजरस होने वाली है। मैं एक्सपेक्ट करूंगा मुझे कुछ अलग कंटेंट मिल जाए इस इंटरव्यू में।
यस यस, क्योंकि जब दो शर्मा साथ में बैठते हैं ना तो फिर वहाँ किसी तीसरे इंसान की बात ही नहीं होती है।
बात ही नहीं होती है, करेक्ट। लेकिन मैं बात करूंगा, बहुत लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मुस्कान या बग्गा जी का नंबर है घर से बाहर निकलने का, लेकिन आप बाहर आए तो जिस तरह हम शौक हैं, बहुत सारे लोग आपके चाहने वाले, क्या आप भी हैरान थे?
हाँ, मैं भी नहीं एक्सपेक्ट कर रही थी और मुझे ये मेक श्योर करा दिया था मेरे घर वालों ने, बिग बॉस के कंटेस्टेंट ने कि हेमा तू तो कहीं नहीं जा रही है, हो ही नहीं सकता कि तू चले जा, तेरे से ज़्यादा कमज़ोर यहाँ बैठे हैं जो कुछ नहीं कर रहे हैं। बाहर से लोग आके हिंट दे रहे थे, कृष्णा जी वगैरह सबने कि हेम मुस्कान कुछ करो, बग्गा जी कुछ करो। मुझे किसी ने नहीं बोला कि हेमा तुम अच्छा नहीं खेल रही हो। घर के लोग बड़े खुश थे, किसी के साथ मेरा पर्सनल दुश्मनी नहीं था, झगड़ा नहीं हुआ था, किसी ने मुझे नॉमिनेट भी नहीं किया है, ये टास्क के थ्रू मेरा हुआ है नॉमिनेशन। ओके, तो मैं बिल्कुल ओके थी, बट फिर भी मैंने ऐसे टेन परसेंट मान लिया था कि अगर हेमा तू हुई तो तेरा क्या रिएक्शन होगा। इसलिए आपने देखा होगा कि I was बहुत हैप्पी फेस के साथ मैं आई हूँ, जो यूजुअली लोग आते नहीं हैं। मैं बहुत हैप्पी फेस के साथ आई हूँ और मैंने सबको बोला thank you so much, आप लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया है और मैं फर्स्ट कंटेस्टेंट हूँ, लास्ट रहूँगी इस बिग बॉस सीजन 18 की, जो सबका दिल जीत के बाहर आई है, किसी के साथ दुश्मनी नहीं है। आपने देखा होगा अविनाश ने भी मुझे गले लगाया, जबकि अविनाश के खिलाफ मैंने जो भी किया जो भी है, तो मेरा ये था कि झगड़ा करती थी, अरे अविनाश के यार हो गया ना, ख़त्म करना यार बात, मैं ऐसे करके बात करती थी, हो गया ना ख़त्म करना, तेरी आँख भी बढ़िया है, तेरी चाल भी मस्त, ख़त्म करना, ये था।
आप मानती हैं कि आपने अविनाश के साथ गलत किया, वो डांस वाली बात? क्योंकि अविनाश ने नहीं कहा था डांस करने के लिए, आप खुद गए थे और आपने खुद से डांस किया था। फिर बाद में वो चीज़ें एकदम से पलट गई, you know वो जो मेम वायरल होता है, दास्तान पलट गई, कहानी पलट गई, क्या और क्यों?
हाँ, मैं बता देती हूँ। मैं बैठी थी और मैंने बोला था कि रुको यार मैं अविनाश से दूध लेके आती हूँ, मेरे को दूध वाली चाय पीनी है, मेरे को ऐसा अचानक से दिमाग में उठा। तो मैं गई तो वहाँ पे एल एस ईशा थे, तो वहाँ पे वो तारीफ़ की बात चल रही थी, तो वो तारीफ़ के ऊपर जो मेरा नेचुरल स्टाइल है मैंने कर दिया। उसके बाद अविनाश खुश हुआ कि यस आप डिजर्व करती हैं हेमा जी, आपने मेरी तारीफ़ की है और जो है आप बोलिए सबको कि मैंने टास्क जीता इसलिए मुझे दूध मिला है। तो वहाँ जाके मैंने बाहर दिखाया तो उन्होंने बोला कैसे मिला, तो मैंने सीधा बोला मैंने डांस किया, मैंने उसकी तारीफ़ की, ये बात थी। उसके बाद जब ये बात ऐसे लोगों में फैल गई कि हेमा ने अविनाश ने उसको नाचने के लिए बोला, ये लोगों ने अपना बनाया। लेकिन आप जो बात कर रहे हैं, जब मैं गुस्सा हुई तो वो मेरा आपस से बाहर वाला गुस्सा था, जो कोई भी सोच ही नहीं सकता कि हेमा को इस तरीके का गुस्सा आ भी सकता है।
लेकिन जब मैं नॉर्मल थी उसके 2 घंटे पहले, 3 घंटे पहले विवियन भाई ने मेरे से ये बात क्लियर क्लियर कर ली थी कि बहन क्या आपको उसने बोला था नाचने के लिए? मैंने बोला नहीं, उसने नहीं बोला था। मैं जब गई थी तो कोई बातचीत चल रही थी और जाते ही मैंने स्टार्ट कर दिया था। तो हमेशा स्टेटमेंट जो होता है ना वो नॉर्मल वाले जब आप सेंस में रहते हो तब वैलिड करता है। तो वो आउट ऑफ कंट्रोल में शायद मैं अ, बात जो थी वो की जगह मेरे मुँह से ये निकली कि तेरे सामने नाचूंगी तो तू डांस देगा, यही मैंने बोला ना जो चल रहा है। तो वहाँ पे भी मैंने ये नहीं बोला कि तूने मुझे बोला, मैंने अभी भी ये बोला गुस्से में कि तेरे सामने नाचूंगी तो तू दूध देगा। तो मतलब मैं नाची फिर तूने मेरे को दूध दिया, तो बात कहीं ना कहीं उससे ऐसे थी। लेकिन अब पब्लिक है, जनता है, कुछ भी सोच सकती है। मैंने वहाँ पे फेरबदल नहीं किया है। और रेड साड़ी में भी जब भी मैं आई हूँ तब भी मैंने ये बोला कि एक लाइन मिस है जो मेरे को नहीं समझ में आ रही है कि मैंने क्यों डांस किया, लेकिन मैंने डांस किया, लेकिन तेरे तूने मेरे को नहीं बोला था। और ईशा ने फिर बोला कि हेमा जी आपने आपकी भी मैंने तारीफ़ की थी जब आपसे मैं सामान मांगने आई थी, तो ये पूरा इशू है। और अगर ऐसा लगता है पब्लिक को तो मुझे ऐसा लगता है वो आउट ऑफ कंट्रोल जो मैं हुई हूँ, घर का इतना अजीब सा बिहेव देख के, उसमें एक दो लाइन आगे पीछे हुई हैं। बट मैं I never said कि अविनाश ने मेरे को नाचने के लिए बोला। जब मैंने डांस किया मैंने लिटरली क्लियरली बोला है कि मैंने मैं तेरे सामने डांस करूँगी या नाचूंगी तो तू मेरे को दूध देगा। इसमें मैं अब थोड़ी कंफ्यूज हूँ, बट मैंने कभी क्लियरली ये नहीं बोला कि अविनाश ने मेरे को नाचने के लिए बोला। मैंने डांस किया, मेरे को दूध मिला, ये था।
जब यही बात चाहत ने बोला तो आप जो चाहत पे एग्रेसिव हुई और अविनाश अंदर से खुश हुआ, क्योंकि चाहत ने ये बात क्लियर कर दी कि उसने आपको डांस करने नहीं बोला था, तो वो गुस्सा था जो आप कह रहे हो कि इंस्टेंट वो आप आउट ऑफ कंट्रोल हो गए थे। लेकिन जो आप घर में आउट ऑफ कंट्रोल हुए, बहुत लोगों को लगा कि आप ओवर एक्टिंग कर रहे हो। इस पर आप क्या कहना चाहोगे? और बहुत लोगों ने ये डिस्कस किया कि अगर हेमा जी ये पहले करती तो शायद निकलती नहीं, वो और ज़्यादा टिकती। अगर ये उनका साइड है भी, यही है कि अगर वो इतने एग्रेसिव हो जाती हैं तो ये उनको पहले दिखाना चाहिए था। इस पर आपकी क्या राय?
मैं आपको बता देती हूँ, जब भी मुझे गुस्सा आया उससे उससे पहले मैं 2 बार साइलेंटली रो चुकी थी लोगों से छुप के, ठीक है।
हम्म।
तो
एक बार तो जेल में ही हो गया था, मुझे लग रहा है पहले ही दिन का आपका ब्रेकडाउन हो गया था।
नहीं, ये उसी दिन की बात है।
हाँ।
उसके 2 घंटे पहले मैं साइल साइलेंटली कोना पकड़ के रो भी रही थी कि यार मुझे समझ नहीं आ रहा है ये लोग क्या कर रहे हैं, इसका ईगो चल रहा है, उसका ईगो चल रहा है और हमको साला कोई पूछ नहीं रहा है, ठीक है।
हम्म।
हम हम समझ नहीं आ रहा हम किस पार्टी से, हम अविनाश की पार्टी से है क्या इन ये विवियन की या करण की पार्टी चलती है ना उधर ऐसा। तो मेरी कोई पार्टी नहीं थी, मैं सबके साथ थी। तो वो अचानक से देख के कि अभी भी डिस्कशन चल रहा है शिल्पा का, करण का, विवियन भाई का, क्या चल रहा है यार, भैया खाना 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 खत्म करो ना यार। और मेरे को अविनाश के ऊपर इसलिए गुस्सा था कि तुझे राशन का पावर मिला, क्या तूने दुनिया जीत ली क्या? तू खाना अलग रख, तू सॉरी अलग रख, तू पहले सॉरी बुलवाएगा बाद में खाना देगा। ये गंदा गेम था उसका कि पहले मेरे सामने आके मांगो, लोग कोशिश तो करें, आप हेमा जी आपको चाहिए तो आप मांग रही हैं। और दूसरी बात, वो मेरा कोई प्री, प्री प्लानिंग नहीं था, मुझे तो पता भी नहीं कि अगर आप झगड़ा करोगे तो ही टिके रहोगे, अगर ऐसा होता तो मैं तो जेल में शुरू कर देती, है ना।
<laughs> हाँ।
लेकिन मेरा नेचर वो है नहीं। और ये जो आया ना वो फ्रस्ट्रेशन होके, फ्रस्ट्रेटेड होके कि भैया हो क्या रहा है, इनका समझ नहीं आ रहा ये कौन सा गेम खेल रहे हैं। और करण अभी भी तो वहाँ बैठा था, तो तू पहले बैठ जाता, सुबह से एलिस तुझे बुला रही थी तू नहीं आया, तो तेरे को एडवोकेट चाहिए, फिर तू आएगा, फिर तू आके बैठा। लेकिन यह है कि उससे एक फ़ायदा हुआ कि जब मैंने चिल्लाया तो राशन फिर चुपचाप मिल गया, खाना बन गया।
हाँ, सबको मिल गया वापस।
फिर सबका ये होगा कि भैया आज दिखा हमें तो हेमा का रूप, भैया ये तो हमसे भी ज़्यादा खतरनाक है, इसने <laughs> कमर में साड़ी बांधी तो भैया फिर ये अगर इसको तुम पकड़ने भी जाओगे तो हाथ के नीचे से निकल जाती है।
हाँ, जैसे चाहत के साथ जिस तरह से हुआ घर में, लोगों ने उसे गैस नहीं जलाने दिया, ये सही था या गलत? और अगर ये आपके साथ होता तो आप क्या करते?
देखो भैया ऐसा, ऐसा है शर्मा जी, ये अविनाश ने प्रोवोक किया था मुझे और चाहत को।
हाँ।
हम दोनों को बोला था कि मैं आप दोनों को राशन देता हूँ, गैस सामने है, किसी के बाप में दम नहीं है कि आपको गैस चलाने से रोकते, आप बिग बॉस के कंटेस्टेंट हो, बिग बॉस का घर है, किसी के पास अधिकार नहीं है, आप गैस चलाओ मैं आपको राशन देता हूँ।
हम्म।
इस बात से मैं नहीं भड़की। चाहत शायद उसको लगा होगा कि मैं कर सकती हूँ तो उसने कर लिया है, उसको लगा होगा ये अपॉर्चुनिटी है एक नया कैरेक्टर स्टैब्लिश करने के लिए।
दिखने का, हाँ, हाँ।
तो मुझे यही लग रहा था जब मैंने चाहत के साथ एक्शन क्यों नहीं लिया, क्योंकि ये सेम लाइन मुझे बोली थी, तो जो सेम लाइन मुझे बोली गई और वो मैंने की नहीं है, चाहत करी तो मुझे तो ये लगेगा ये एक्टिंग कर रही है अभी, ये चाहत का माइंड का गेम थोड़ी ना है।
करेक्ट।
ये लाइन सेम अविनाश ने मुझे बोली है जिसमें सिंगल दिखाई दे रहा है, मैं भी खड़ी हूँ अविनाश के पास और अविनाश मुझे भी बोल रहा है हेमा जी मैं आपको राशन देता हूँ आप बनाओ। तो मैंने अविनाश को बोला देखो अविनाश अभी तो ऐसा नहीं, आगे का देखेंगे, मैंने उसमें बोला हुआ है, ये झगड़े से पहले की क्लिप है।
हाँ। पर मतलब चाहत मैनिपुलेट हो गई आप कह रहे हो। हाँ।
वो हो गई, इसको लगा होगा कि अपॉर्चुनिटी है ये कर दे तू कांड। तो जब वो खींचाताई हो रही थी, चिल्ला चिल्ला ज़्यादा चाहत रही थी, लेकिन चोट लगी चुम को, तो भैया ये कैसी, ये कौन सी एक्टिंग है? तुमको अगर सच में मैं अगर आपके हाथ को हर्ट कर रही हूँ तो आपके हाथ में चोट लगेगी ना शर्मा जी, तो मेरे हाथ में लग रही है उल्टा, तो भैया फिर तो तुम्हारी आवाज़ ऊंची थी, वहाँ पे मामला हल्का था, फिर तो ये चीज़ हुई है।
हाँ। करेक्ट।
तो आप देख लीजिए चोट किसके हाथ में लगी है उससे पता चल जाता है ना।
अच्छा, सेकंड लास्ट क्वेश्चन जो मैं पूछना चाहूँगा वो ये कि चुम और अविनाश का जो हुआ, चुम का साला बोलना, ऐसा तो है नहीं ना कि बाहर आप बड़े शरीफ हो, आप गालियां गलौज नहीं करते हो।
हम्म।
उस एक शब्द पर एग्रेसिव होना, और फिर विवियान का और कल का एपिसोड आपने देखा, विवियान और करण ने किस तरह से, हाँ नहीं, पर आपने वो नोटिस किया कि किस तरह से करण ने अ, विवियान को रियलिटी चेक दे दिया कि अगर तू पकड़ने गया तो क्या अविनाश वहाँ गलत था या नहीं, किस तरह से उसने उसको ट्रिक किया कि अगर गलत था तो फिर तू क्यों बोल रहा है और साइड क्यों ले रहा है, you know.
हाँ, मैं वही थी, मैं तो लाइव वही थी, मैं आपने एपिसोड देखा, मैं लाइव वही थी।
तो वो पूरा सिनेरियो में आपका क्या कहना है अविनाश वर्सेस जो चुंग हुआ था वो?
देखिए साला तो देखिए चुमने पहले बोला था, ठीक है, और ये गलत है, सीधी सी बात है। पहले जब आप गाली जैसे बोलते हैं ना, पहले शुरू किसने किया था ये बताओ, तो पहले बात शुरू से होती है, तो शुरू किसने किया था, तो शुरू उसने किया था, ठीक है।
हम्म।
तो I think वहाँ पे चुम की गलती है, बट चूंकि हम वहाँ पे सपोर्टर थे ह्यूमैनिटी के, मैं तो स्पेशली तो लड़की होने के नाते मैंने लड़की चुम को ही पकड़ा, लेकिन वहाँ पे फिर वो भी चल रहा था अपना टास्क भी चल रहा था तो थोड़ा उधर देख के मैं इधर आके बैठ गई। लेकिन यहाँ पे अभी जो चल रहा है ना, ये पूरा गेम चल रहा है, फ़ायदा दोनों को हुआ। अगर गेम की बात करो, अविनाश को भी हुआ है, चुम को भी हुआ है,
हाँ, सब तो यही कह रहे हैं कि अविनाश ही अब गेम चला रहा है फिलहाल।
ठीक है भैया। अविनाश को तुम चिल्लाओ, तुम गेम बदल सकते हो, ठीक है। अविनाश के पास ये जाके बैठी हैं, ये कोई भी बैठ नहीं रहा, ये दो पापा की परियाँ बैठी हैं, ठीक है।
कौन है ये पापा की परियाँ?
ये ईशा और एलिस ही हैं। मैंने पापा की परी अभी तक देखी नहीं थी, ठीक है।
हाँ।
मैंने ज़िंदगी में पहली बार सामने से देखी है कि भैया एडवोकेट भी पकड़ा है तो पापा की परियाँ, ठीक है। तो करण और अविनाश और विवियन, इन सब का ये अंदर का चल रहा है। अगर ये थोड़ा बहुत बात करते हैं तो वो सब फेक है, क्योंकि भैया अब हर बात में तो गाली देके बात नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत तो प्यार मोहब्बत से दिखाना भी पड़ेगा।
हाँ। करेक्ट।
लेकिन अब आने वाला जो समय है वो बहुत खतरनाक है। अब बात बात पे गालियाँ ही होंगी, बात बात पे ऐसा होगा तू अगर ये इधर बैठा तो तू उधर बैठ। करण भी बहुत शाना बन रहा है, बहुत अच्छे से खेल रहा है। करण को बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट भी किया जाता है बाय अविनाश। बहुत गंदा टकला वकला चंपू वम्पू जो भी बोलता है वो मेज के ऊपर भी आता है।
हम्म, हम्म।
और भगवान ना करे कि दो दो शादी टूट गई तो यही इसके अंदर कमी होगी, ये भी हो सकता है, इट कैन बी पॉसिबल. मेरा भी शायद होता अगर मैं थोड़ा और टिकती, अगर मेरा झगड़ा होता तो मेरे ऊपर भी आ सकता था। अब समझ में आया तेरे आदमी ने तेरे को क्यों छोड़ा, ये मेरे ऊपर भी आ सकता था। अब समझ में आया इसके पहले शादी क्यों टूटी, ये मेरे ऊपर भी आ सकता था। क्योंकि आफ्टर ऑल आदमी अगर किसी से जीतना है तो पर्सनली अटैक करता है। जैसे करण ने कल उसको पापा बोला, मैं तेरा पापा हूँ, तो वो भी रॉन्ग था कि भैया तुम पापा नहीं बोल सकते, लेकिन बिग बॉस का गेम है, अगर तुम ये बोलोगे नहीं तो फिर यहाँ पे चलेगा कैसे, रहोगे कैसे।
रहोगे कैसे? करेक्ट।
तो देखो और भैया ज़्यादा ना देखो। <laughs>
अच्छा चलिए, अब क्योंकि हमारे पास वक्त कम है, मैं एक एक शब्द लूंगा।
जैसे मेरे पास बिग बॉस में समय कम था, वैसे यहाँ पे आपके पास समय कम है।
समय कम है, पर क्या ये समय कम वाला देखो, मैं अभी मैं पूछना नहीं चाहता था, पर मैं पूछ रहा हूँ कि आपको लगता है जो महान बनने आप गए जेल में, हाँ चाहत के इन्फ्लुएंस में आप आकर चले गए, वो आप पे भारी पड़ा? अगर आप बाहर रहते तो शायद दिखते।
इसका जवाब मैं पर्सनल टच करके लेना चाहती हूँ कि मैं वहाँ, आपके तो जेल की बात कर रही हूँ, मैं महान अपनी पर्सनल लाइफ में भी बनी हूँ, जिसकी वजह से मेरे बहुत बड़े बड़े लगे हैं। लोगों ने मुझे तकलीफ़ दी, मैंने कुछ नहीं बोला। सबसे बड़ा अभी एग्जाम्पल चल ही रहा है बाहर, ठीक है, कि मैंने तुझे दिया, अरे भैया ले ये ले, तो मेरे पैसे का खा रही ले भैया, तेरे पैसा भी नहीं चाहिए, तो मेरे पैसे का पहन रही ले भैया, तू कपड़े भी ले जा।
हम्म।
तो महान भी इंसान वो बन सकता है जिसके रगों में महान का कीड़ा होता है, ऐसे नहीं बन सकते, क्योंकि और भी वहाँ इंसान बैठे थे, लेकिन इंसानियत शायद मेरे दिल में थी, जिसकी वजह से मैं बिग बॉस के घर पहुँची थी।
हम्म। नहीं बन सकते। करेक्ट, करेक्ट,
अगर मैं वहाँ महान नहीं बनती तो जो ये बाहर मैं करती हूँ, सेवा करती हूँ, वो फेक नहीं हो जाती। तो वो मैंने साबित कर दिया ना कि भैया ये लड़की है रियल।
करेक्ट।